Hello everyone, welcome to recipes by Farida. आज हम बनाने वाले हैं हरे मटर की कचौरी। और सिर्फ कचौरी ही नहीं बनाने वाले, कचौरी में से फिर हम चाट भी बनाने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना। आइए प्रोसेस देख लेते हैं। सबसे पहले हम स्टफिंग बना लेते हैं, क्योंकि स्टफिंग का ठंडा होना ज़रूरी है। तेल में जीरा ऐड करके मटर को ऐड कर लेंगे। मटर को मैंने यहाँ पे चॉपर में चॉप कर लिया है। आप चिली कटर में भी इसको क्रश कर सकते हो और इसे कुक कर लेंगे। बहुत हाई फ्लेम पे हमें इसे कुक नहीं करना है। स्लो फ्लेम पे हम लीड लगा के थोड़ी देर के लिए रख देंगे ताकि हमारे मटर अच्छे से कुक हो जाए। ये देखिए, ये हमारे मटर अच्छे से कुक हो गए हैं। एक उबले हुए आलू को मैंने ग्रेट कर लिया है। वो बहुत ज़्यादा आलू हमें यहाँ पे ऐड नहीं करना है, सिर्फ बाइंडिंग के लिए मैं आलू ऐड कर रही हूँ। बारीक कटा हुआ धनिया, नमक स्वाद अनुसार, धनिया जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करके मिक्स कर लेंगे। आप हरी मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। ये हमारा स्टफिंग रेडी हो गया है। इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। कचौरी का आटा गूंद लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने एक बोल मैदा लिया है। नमक स्वाद अनुसार ऐड कर लेंगे और दो टेबलस्पून तेल ऐड कर लेंगे। मिक्स कर लेंगे। तेल हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा भी ऐड नहीं करना है, नहीं तो हमारी कचौरी अच्छे से क्रिस्पी नहीं बनेगी। और थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके हमें आटा गूंद लेना है। बहुत ज़्यादा पानी एक साथ हमें ऐड नहीं करना है। और इस आटे को हमें बहुत ही अच्छे से मसल लेना है। थोड़ा सा तेल ऐड करके अच्छे से मसल लेंगे, क्योंकि जितना आटा को हम अच्छे से मसलेंगे उतनी ही हमारी कचौरी अच्छे से फूल के तैयार होगी। और इसे रेस्ट के लिए रख देते हैं। अब इसमें से हमें एक बड़ी साइज़ का इस तरह से गोला लेना है और इसमें जो हमने मटर का स्टफिंग बना के रेडी किया था वो इसमें स्टफ़ करके इस तरह से कचौरी बना लेनी है। हम यहाँ पे बड़ी साइज़ की कचौरी बना रहे हैं, आप चाहे तो छोटी-छोटी कचौरी भी बना सकते हो। आप अपने हिसाब से साइज़ एडजस्ट कर सकते हो। हम यहाँ पे चाट के फॉर्म में इसको सर्व करने वाले हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे बड़ी साइज़ की कचौरी बनाई है। अब उसको फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए हमें यहाँ पे इस बात का ख्याल रखना है कि तेल बिल्कुल भी हमारा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। सिर्फ इतना ही गर्म होना चाहिए कि हम जब कचौरी इसमें डालें तो हल्के से बुलबुले आने चाहिए।
और जब तक एक तरफ ना हो जाए तब तक हमें इसको पलटाना भी नहीं है। इसे kachori को हमें बिल्कुल ही स्लो टू मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करनी है। ये देखिए, ये हमारी क्रिस्पी करारी kachori फ्राई होके रेडी हो गई है। अब इसको हम चाट के फॉर्म में सर्व करने वाले हैं। तो जो भी चाट के इंग्रेडिएंट्स है वो हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे हरी चटनी, ग्रीन चटनी, दही,
सेव और मसाला पीनट्स के साथ इसको सर्व किया है। आप अपने मनचाही इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड कर सकते हो। I hope आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी और पसंद आई है तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर से करना। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।